दोस्तों ये WhatsApp का ऐसा फीचर है जो अभी तक WhatsApp सभी फ़ोन में ला नहीं पाया है, लेकिन ये एक ऐसा एप्लीकेशन है जो इस फीचर को आपके फ़ोन के अंदर इनेबल कर देता है। देखिए हम यहाँ पे एक मैसेज किए, वापस से एक मैसेज किए, कंटिन्यू मैसेज किए जा रहे हैं, है ना। तो इस तरीके से मैसेज हम किए जा रहे हैं। अब करने के बाद क्या हुआ कि क्या मेरे मूड में आया और मैंने इन मैसेजेस को सेलेक्ट किया और फिर मैंने कर दिया delete for everyone. और इस चीज़ से मैं भी परेशान हूं और आप भी परेशान होंगे। आप भी चाहते होंगे कि यार कैसा ऐसा जुगाड़ लगाएं जिससे कि ये मैसेज मेरा डिलीट हो ही नहीं। सही कह रहा हूं मैं, आपका ये मैसेज डिलीट होगा ही नहीं, लेकिन उसके लिए आपको एक जुगाड़ लगाना होगा और उस जुगाड़ के लिए आपको अपने फ़ोन के अंदर गूगल क्रोम ऐप को ओपन करना होगा। जैसे ही आप यहाँ पे sikhe all in hindi लिखोगे, उसके बाद यहाँ पे आपको इसको सर्च कर देना है। सर्च करने के बाद यहाँ पे जो आपको पहली वेबसाइट आएगी इसके ऊपर क्लिक करना है और यहाँ पे आपको ये जो सर्च वाला ऑप्शन है इसके ऊपर क्लिक करना है। वाप्रो लिखने के बाद ये जो आपको पहली पोस्ट दिख रही है इसके ऊपर आपको क्लिक करना है। क्लिक करने के बाद स्क्रॉल करके नीचे आना है, वापस से नीचे आना है और तब तक आना है जब तक आपको एप्लीकेशन डाउनलोड करने का लिंक आपको ना मिल जाए। यहाँ पे देखिए, ये देखिए वही एप्लीकेशन है। ये देखिए आप ध्यान से देख लीजिए, इस एप्लीकेशन के ऊपर आपको क्लिक करना है और यहाँ पे देखिए आपका ये एप्लीकेशन मेरा डाउनलोडेड है, तो इसी को आपको ओपन करना है। ध्यान से नाम देख लीजिएगा, बाद में आप मत कहिएगा कि यार ये तो काम ही नहीं कर रहा है। तो जैसे ही इस एप्लीकेशन को ओपन करिएगा, यहाँ पे आप सभी को एक दूसरा ऑप्शन देखने को मिलेगा, बबल चैट। दोस्तों ये WhatsApp का ऐसा फीचर है जो अभी तक WhatsApp सभी फ़ोन में ला नहीं पाया है, लेकिन ये एक ऐसा एप्लीकेशन है जो इस फीचर को आपके फ़ोन के अंदर इनेबल कर देता है। तो यहाँ पे आपको बबल चैट के ऊपर क्लिक करना है। क्लिक करने के बाद यहाँ पे आपको अलाउ वाले ऑप्शन पे क्लिक करना है और यहाँ पे आप सभी को इस एप्लीकेशन को अलाउ कर देना है। तो जैसे ही आप अलाउ पे क्लिक करेंगे, आपको यहाँ पे दूसरा परमिशन फिर से अलाउ करना होगा। तो यहाँ पे अलाउ पे क्लिक कीजिए और फिर से आप सभी उस एप्लीकेशन का नाम खोज लीजिए और यहाँ पे आपको अलाउ वाले ऑप्शन पे क्लिक कर देना है। फिर यहाँ पे आपको बैक करना है, वापस से बैक करना है और यहाँ पे आपको एक ऑप्शन मिलेगा इनेबल का, तो इसी के ऊपर आपको क्लिक कर देना है। अब आपका ये एप्लीकेशन का काम हो चुका है। अब इसको आप क्लोज कर दीजिए। अब अगली बार से कोई भी आपको मैसेज करेंगे तो यहाँ पे देखिए, अगर मैं हाई भेजता हूँ तो यहाँ पे मुझे मेरे WhatsApp पे तो मैसेज आया ही, साथ ही साथ मुझे यहाँ पे एक बबल चैट भी आ चुका है और इसी बबल चैट के ऊपर आपको क्लिक करना है। जैसे ही इस पे क्लिक करोगे तो जो, जो व्यक्ति मैसेज करेगा वो मैसेज आप यहाँ पे आराम से पढ़ सकते हो। तो ये देखिए मैं यहाँ पे लंबा से लंबा मैसेज कर रहा हूँ, कुछ भी भेज रहा हूँ, यहाँ पे सारा मैसेज जो है कि आ रहा है। और अगर मैं यहाँ पे इस फ़ोन से वो मैसेज डिलीट करूँगा तो देखिएगा कि यहाँ से मैसेज डिलीट नहीं होगा। तो ये देखिए मैं डिलीट पे क्लिक किया, डिलीट फॉर एवरीवन किया, देखो यहाँ पे कोई भी मैसेज डिलीट मेरा नहीं हुआ। देख रहे हैं ना? तो इस तरीके से आप सभी अपने WhatsApp में ये जो डिलीटेड मैसेज लिखा हुआ आता है उसको आप इस तरीके से रोक सकते हैं और वापस से उन्हें पढ़ भी सकते हैं। अब मान लो कि इसको हमने क्लोज कर दिया, अब जो एप्लीकेशन मुझे इस्तेमाल करना है हमारा से यूज कर सकते हैं। अगर आप WhatsApp खोलोगे तो देख पाओगे कि यहाँ पे वो चारों मैसेज डिलीटेड हैं, है ना। जो इस व्यक्ति ने मैसेज हमें भेजा था वो तो डिलीटेड है और इस एप्लीकेशन के अंदर वो एप्लीके वो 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 मैसेज तो है ही। तो इस तरीके से आप सभी इस एप्लीकेशन के मदद से आप अपने फ़ोन के अंदर कोई भी मैसेज डिलीट हो रहा है उन्हें आप रोक सकते हैं। देखिए दोस्तों, मैसेज भेजा, मैसेज आ गया, ठीक है। तो यही चीज़ आपका यहाँ पे भी शो करेगा, ठीक है। तो इस तरीके से आप सभी इस एप्लीकेशन की मदद से डिलीट किए हुए मैसेजेस को वापस पढ़ सकते हैं। यहाँ पे आप सभी ध्यान दीजिएगा, अगर आप सभी WhatsApp पे चैटिंग कर रहे हो और चैटिंग करते समय आप इस एप्लीकेशन को अगर WhatsApp को यूज कर रहे हो तो यहाँ पे अगर कोई मैसेज को डिलीट करेगा तो फिर आप उस मैसेज को रिकवर नहीं कर पाओगे, क्योंकि इस मैसेज को तो पता ही नहीं चला, क्योंकि इस एप्लीकेशन को तो पता ही नहीं चला कि आपके पास क्या मैसेज आया, क्योंकि आपने डायरेक्ट WhatsApp खोल के रखा है। अगर आपका WhatsApp क्लोज है, फिर अगर आपको कोई मैसेज कर रहा है तो यहाँ पे इस एप्लीकेशन को भी मैसेज पता चलेगा, क्योंकि नोटिफिकेशन से ही ये आपका यहाँ पे शो कराता है। तो जो भी नोटिफिकेशन में रहेगा वो यहाँ पे ये एप्लीकेशन आपको शो कराएगा, है ना, और उसके बाद वो मैसेज आपका डिलीट नहीं होगा। ये देखिए, मैंने भेजा कुछ भी, है ना, कुछ भी भेजा, यहाँ पे भी आ गया। अगर मैं यहाँ पे क्लिक करता हूँ तो ये सारे मैसेज मेरे यहाँ पे शो कर रहे हैं। अगर इस एप्लीकेशन को हम क्लोज भी करके रखेंगे और फिर भी यहाँ पे अगर कोई मैसेज मेरा डिलीट हो जाता है तो वो मैसेज मेरा इस एप्लीकेशन से डिलीट नहीं होगा। ये देखिए, सारे के सारे मैसेज वैसे के वैसे ही हैं, कोई भी मैसेज मेरा यहाँ से डिलीट नहीं हुआ। लेकिन अगर आप यही अपना WhatsApp खोलोगे तो आपको यहाँ पे सारे मैसेज डिलीटेड दिखेंगे। तो इनको पढ़ने का आसान तरीका मैंने आपको बता दिया कि कैसे आप इन मैसेजेस को रीड कर सकते हैं। उम्मीद है कि आप सभी इस वीडियो के माध्यम से काफ़ी कुछ सीख चुके होंगे। अगर आपको अच्छी लगी वीडियो तो प्लीज़ इस वीडियो को लाइक कर दीजिएगा, चैनल पर नए होंगे तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा। धन्यवाद।